Hey tech lovers, welcome back to our channel Hitech Fever. आज हम डाइव करने वाले हैं Hacking gadgets की दुनिया में, लेकिन हाँ टेंशन मत लो, इट्स ऑल इन गुड यार। हम लेकर आए हैं कुछ माइंड ब्लोइंग gadgets, तो अपना टूल किट उठाओ, हैकर हैट पहनो और बस चलो अनलॉक करते हैं कुछ अमेजिंग Hacking gadgets. लेकिन हाँ, उससे पहले क्विक डिस्क्लेमर गाइस, ये वीडियो हमने सिर्फ नॉलेज के पर्पज से बनाई है, आप किसी को उंगली मत करना और हम कोई भी अनएथिकल प्रैक्टिस को सपोर्ट नहीं करते हैं। इसीलिए हम अपने सारे व्यूअर्स को भी यही सलाह देंगे कि आप हमेशा एथिकल बाउंड्रीज के अंदर ही काम करिए। तो तैयार हैं अपने gadgets को हैक करने और अपने टेक गेम के लेवल को अप करने के लिए? तो चलो शुरू करते हैं with number one. Hey tech enthusiast, मिलिए CROC बाय Hak5 से, एथिकल हैकिंग के लिए अल्टीमेट गैजेट। ये डिवाइस की स्ट्रोक्स रिकॉर्ड करने के अलावा स्पेशल कीवर्ड्स डिटेक्ट करते ही अटैक्स भी ट्रिगर करता है। यस, ये अलग-अलग डिवाइस जैसे कीबोर्ड या यूएसबी ड्राइव की तरह ही एक्ट करता है, जिससे ये कमाल के ट्रिक्स कर पाता है। क्लाउड सीटो के थ्रू आप कहीं से भी अपने कंप्यूटर से इसे कंट्रोल कर सकते हो। ये एक हिडन बटन से फ्लैश ड्राइव बन जाता है और सेटिंग्स को बदलना बहुत ही आसान है। आरजीबी लाइट से पता चलता है कि ये डिवाइस क्या कर रहा है और बिल्ट इन वाईफाई से आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलती है। तो हैकिंग की दुनिया को एक्सप्लोर करने के लिए तैयार हो? चलो शुरू करते हैं। Number two, 5.5 display Raspberry Pi 4 workstation. दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में। 3D मॉडलिंग सॉफ्टवेयर का यूज करके। अगला स्टेप है 3D प्रिंटिंग। हमने डॉट एस टी एल फाइल्स को डॉट जी कोड में बदल दिया है स्लीसिंग सॉफ्टवेयर का यूज करके। सो आप अपने 3D प्रिंटर पर dot G code file load करके प्रिंट शुरू कर सकते हैं। सिंपल है, इजी है। इस प्रोजेक्ट के लिए हम पीएलए फिलामेंट का यूज कर रहे हैं जो कि टिकाऊ और आसानी से प्रिंट मटेरियल है। ये देखिए, 3D प्रिंटर पर काम लग गया है और ये पार्ट्स प्रिंट हो रहे हैं। टाइम लैप्स फुटेज में आप देख सकते हैं कि कैसे ये पार्ट्स फॉर्म हो रहे हैं। टोटल प्रिंटिंग टाइम आपको प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब सभी पार्ट्स प्रिंट हो चुके हैं, तो चलिए इन्हें असेंबल कर लेते हैं, है ना। असेंबली काफी इजी है, आपको बस पार्ट्स को स्क्रूज और बोल्ट से कनेक्ट करना है बस। इस डिजाइन में आपको सही स्लॉट मिलेंगे इसकी असेंबली के लिए। अगला कदम है Raspberry Pi 4 और डिस्प्ले को इंस्टॉल करना। Raspberry Pi 4 को केस के सेंटर में माउंट करेंगे और ये 5.5 इंच डिस्प्ले को साइड में और हर डिस्प्ले को HDMI अडाप्टर से कनेक्ट करेंगे और पावर सप्लाई सेट करेंगे। तो रेडी है? कैसा लगा आप लोगों को comment करके बताना। नेक्स्ट है Hack Shark Jack. ये छोटा सा डिवाइस एक हैकर का सबसे अच्छा दोस्त है जब बात आती है क्विक नेटवर्क पेनिट्रेशन टेस्टिंग की। चलिए डिटेल में देखते हैं कि ये डिवाइस करता क्या है और कैसे आप इसे इफेक्टिवली इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की।
शार्क जैक एक कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल डिवाइस है जो आसानी से आपकी पॉकेट में फिट हो जाता है। इसमें एक ईथरनेट पोर्ट और एक बटन होता है जो पेलोड्स को एग्जीक्यूट करने के लिए यूज होता है। ये डिवाइस Links बेस्ड है और इसमें आप मल्टीपल पेलोड्स कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। आपको बस इसे अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना है, कॉन्फ़िगरेशन फाइल को एडिट करना है और बस आपने पेलोड सेट करने हैं। शार्क जैक के कुछ पॉपुलर पेलोड्स हैं network reconnaissance, man in the middle attacks और क्रेडेंशियल हार्वेस्टिंग। सेटअप प्रोसेस भी काफी सिंपल है। शार्क जैक को आप अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करके कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलते हैं जो डिफरेंट मोड्स और स्टेट्स को इंडिकेट करते हैं। ग्रीन लाइट्स इंडिकेट करती है कि ये तैयार है, ब्लू लाइट इंडिकेट करती है कि ये पेलोड को एग्जीक्यूट कर रहा है और रेड लाइट इंडिकेट करती है कि आ आ कोई एरर है। तो कैसा लगा ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका? comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है नंबर फोर, Redkey USB. ये छोटा सा यूएसबी डिवाइस देखने में तो बड़ा सिंपल सा लग रहा है, है ना, लेकिन ये आपके कंप्यूटर या लैपटॉप के सारे डेटा को बूम एकदम क्लीन तरीके से मिटाने की कैपेसिटी रखता है। यस, Redkey USB को आप इजीली अपने डेस्कटॉप, लैपटॉप, पीसी या फिर मैक में प्लग इन कर सकते हैं। जैसे ही आप इसे प्लग करते हैं आपको अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना होगा और यूएसबी से बूट करना होगा। जैसे ही आप बूट करते हैं आपको Redkey USB का यूजर फ्रेंडली इंटरफेस दिखाई देगा। अब आप यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि क्विक वाइप, डीप वाइप और customization options. Quick wipe basic data remove करता है, जबकि डीप वाइप सारे डेटा को थॉरली रिमूव करता है, जिससे किसी भी तरह की रिकवरी पॉसिबल नहीं होती है। और एक शानदार फीचर है पीडीएफ रिपोर्ट जनरेशन। जैसे ही डेटा वाइप पूरा होता है, Redkey USB ऑटोमेटिकली एक डिटेल्ड पीडीएफ जनरेट कर देता है जो आपके डेटा वाइप प्रोसेस का प्रूफ होता है। और इस रिपोर्ट में आपको डिटेल्ड लॉग्स और कंफर्मेशन डिटेल्स मिल जाती है। नंबर फाइव, Hackypi. ये छोटा सा छुटकू सा डिवाइस दिखने में तो एक रेगुलर यूएसबी जैसा लगता है, है ना, लेकिन इसमें छुपी है कई हैकिंग कैपेबिलिटीज जो आपके पेन टेस्टिंग और एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकती है। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। Hackypi एक कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल डिवाइस है जो इजीली आपके पॉकेट में फिट हो जाता है। इसमें एक यूएसबी इंटरफेस और एक प्रोग्रामेबल माइक्रो कंट्रोलर होता है जो आपको मल्टीपल किंग पेलोड्स लोड करने की कैपेबिलिटी देता है। ये डिवाइस काफी फ्लेक्सिबल है और आप इसे आसानी से कस्टमाइज कर सकते हैं। Hackypi में आपको मल्टीपल पेलोड्स कॉन्फ़िगर करने का ऑप्शन मिलता है। आप इसे अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करके आसानी से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये एचआईडी यानी कि human interface device attacks, WiFi attacks और नेटवर्क अटैक्स को सपोर्ट करता है। एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस डिवाइस का एजुकेशनल यूज। Hackypi को आप यूज कर सकते हैं एथिकल हैकिंग और साइबर सिक्योरिटी के कॉन्सेप्ट्स को प्रैक्टिकली समझने के लिए। लेकिन जैसे कि हर हैकिंग टूल के साथ एथिकल यूज बहुत जरूरी है। अनऑथराइज्ड एक्सेस और इलीगल एक्टिविटीज से बचने के लिए हमारे चैनल्स के सारे व्यूअर्स को यही सलाह है कि मित्रों, भाइयों, बहनों, सभी लोग जरा कान खोलकर सुनिए, आप हमेशा एथिकल बाउंड्रीज के अंदर ही काम करिएगा, निवेदन है आपसे। नेक्स्ट है Number 6, WiFi Nugget. ये छोटा सा डिवाइस आपके हैकिंग प्रोजेक्ट्स को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकता है। WiFi Nugget एक कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल डिवाइस है जो आसानी से आपकी पॉकेट में फिट हो जाता है। इसमें एक यूएसबी इंटरफेस और एक पावरफुल माइक्रो कंट्रोलर होता है जो वाईफाई कैपेबिलिटीज के साथ आता है। ये डिवाइस काफी फ्लेक्सिबल है और आप इसे आसानी से कस्टमाइज कर सकते हैं। WiFi Nugget में आपको मल्टीपल पेलोड्स कॉन्फ़िगर करने का ऑप्शन मिलता है। आप इसे अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करके आसानी से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये WiFi attacks, D authentication attacks और नेटवर्क स्निफिंग जैसे टास्क को सपोर्ट करता है। WiFi Nugget को आप यूज कर सकते हैं एथिकल हैकिंग और साइबर सिक्योरिटी के कॉन्सेप्ट्स को प्रैक्टिकली समझने के लिए। जैसे कि हर हैकिंग टूल के साथ एथिकल यूज बहुत जरूरी है। अनऑथराइज्ड एक्सेस और इलीगल एक्टिविटीज से बचने के लिए हमारे चैनल के सारे व्यूअर को यही सलाह है कि भाई साहब, भाई बहनों, सभी लोग आप हमेशा एथिकल बाउंड्रीज के अंदर ही काम करें। ये वीडियो हमने सिर्फ नॉलेज के पर्पज से बनाई है और हम कोई भी अनएथिकल प्रैक्टिस को सपोर्ट नहीं करते हैं। कमेंट्स में अपने थॉट जरूर शेयर कीजिएगा इसके बारे में। बाय the way, next है नंबर 7, Hacking Keyboard. सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। हैकिंग कीबोर्ड्स आमतौर पर एक मजबूत बिल्ड क्वालिटी के साथ आते हैं। इनमें कुछ स्पेशल फंक्शन कीज और प्रोग्रामेबल कीज होते हैं जो आपको डिफरेंट हैकिंग टूल्स और पेलोड्स के लिए क्विक एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। इसमें प्रोग्रामेबल कीज और मैक्रोज होते हैं जो आपको अपने कस्टमाइज पेलोड्स को एग्जीक्यूट करने में मदद करते हैं। आप इसमें स्पेसिफिक की स्ट्रोक्स को रिकॉर्ड करके और उसे प्लेबैक कर सकते हैं, जो पेनिट्रेशन टेस्टिंग और हैकिंग सिनेरियोज में काफी यूजफुल है। एर्गोनॉमिक डिजाइन भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है Hacking Keyboard का। इनमें रेस्ट्स और एडजस्टेबल स्टैंड्स आते हैं। कनेक्टिविटी ऑप्शंस भी काफी वर्सेटाइल होती है। इनमें एन्क्रिप्शन सपोर्ट और सिक्योर कम्युनिकेशन ऑप्शंस होते हैं जो सेंसिटिव डेटा प्रोटेक्शन और सिक्योर ऑपरेशन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट है number 8, Hack Turtle LAN. LAN Turtle एक कॉम्पैक्ट और स्टेल्थी डिवाइस है जो एक यूएसबी स्टिक की तरह दिखता है। इनमें इसमें ईथरनेट पोर्ट और माइक्रो एएसडी कार्ड स्लॉट होता है। ये डिवाइस Links बेस्ड है और आप इसमें मल्टीपल पेनिट्रेशन टेस्टिंग टूल्स और पेलोड्स लोड कर सकते हैं। आपको बस इसे अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना है, कॉन्फ़िगरेशन सेटअप करना है और अपने टारगेट्स पर डिस्प्ले करना है। सिंपल। लैन टर्टले का एक खास फीचर है इसका स्टेल्थ मोड और रिमोट एक्सेस कैपेबिलिटीज। आप इसे रिमोटली भी कंट्रोल कर सकते हैं और कोवर्ट ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं बिना डिटेक्ट हुए। जैसे कि हर हैकिंग टूल्स के साथ एथिकली यूज बहुत जरूरी है ना। बस लैन टर्टले को सिर्फ ऑथराइज्ड पेनिट्रेशन टेस्टिंग और सिक्योरिटी असेसमेंट्स के लिए ही इस्तेमाल करें। हर बार हम बार बार आपसे यही कहेंगे, अनऑथराइज्ड एक्सेस और इलीगल एक्टिविटीज से बचने के लिए हमेशा लीगल बाउंड्रीज को फॉलो करें। सो, इस वीडियो में हमने देखा कुछ खास और पावरफुल Hacking gadgets जो हैं एसेंशियल टूल्स हर एक सिक्योरिटी प्रोफेशनल और एथिकल हैकर के लिए। हर डिवाइस, चाहे वो WiFi Nugget हो या फिर Hak5 LAN Turtle, अपने यूनिक कैपेबिलिटीज और फंक्शनैलिटीज के साथ आते हैं, जो आपको penetration testing, network security assessment और educational पर्पस में मदद करते हैं। इन gadgets की वर्सटैलिटी ऑफ यूज और सिक्योरिटी फीचर्स उन्हें ट्रेडिशनल टूल्स के मुकाबले एक कदम आगे बनाते हैं। ये gadgets सिर्फ प्रोफेशनल्स के लिए नहीं बल्कि उन लोगों के लिए भी काफी यूजफुल हैं जो साइबर सिक्योरिटी और हैकिंग के कॉन्सेप्ट्स को प्रैक्टिकल वे में एक्सप्लोर करना चाहते हैं। लेकिन हाँ, इनका यूज हमेशा लीगल बाउंड्रीज के अंदर करना चाहिए और अनऑथराइज्ड एक्सेस से बचना चाहिए। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.